दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्वपोंड चर्चा करने जा रहे हैं जो के हमारे इस समाज में एक बहुत ही महत्वपोंड नए तरीके की पॉलोशन फैलता जा रहा है जिसका नाम है माइक्रो प्लाश्टिक यानि के ये माइक्रो प्लाश्टिक प्रदोशन यानि ये माइक्रो प्लाश्टिक प्रदोशन क्या है इस तरीके का ये पहला नाम है जो के आप लोगोंने सुना होगा या इससे पहले भी आप सुन चुके हैं तो ये जो है माइक्रो प्लाश्टिक ज्यादा तर अंग्रेजी में जो है इ है तो इसलिए इसे समझना जो है हिंदी बासियों के लिए बहुत ही मुस्किल है लेकिन हम यहाँ पर आज जो है इसकी चर्चा हिंदी में करेंगे और आप लोगों को अच्छे से समझा देंगे तो इस वीडियो में यदि आपको इस के जानकारी चाहिए तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहें तो दोस्तों क्या होता है माइक्रो प्लास्टिक यानि कि इस समय मनुस्य की जो सबसे महत्तुपूर्ण खोज है उसे प्लास्टिक अगर कहें तो बहुत ही अतिसयुक्त नहीं होगी और आज का युग जो चल रहा है उस युग को यदि प्लास्टिक युग कहा जाए तो कोई यदि से वक्त नहीं होगी क्योंकि कभी जो था हमारे यहां पाशाण युग चला है उसके बाद जो है बो लोह युग और तांबा युग और लोह युग चले लेकिन आज जो है वो प्लास्टिक यूग आ गया है लोह यूग से बदल कर अब प्लास्टिक यूग में हम प्रवेस कर चुके हैं और यही प्लास्टिक हमारे लिए बहुत ही गातक भी हो रही है यानि के बहुत खतरनाक हो रही है तो यह प्लास्टिक माइक्रो प्लास्टिक क्या है कि इस प्लास्टिक के बहुत ही सूख शुमकण जो है वो हमारे इस environment में हवा में पानी में मिटी में सार जगह मिल जाते हैं और हमारे खाद्ध पदार्थों में भी मिल जाते हैं जिससे के वो मनुष्ट के प्रिवेश सरीर में प्रिवेश कर जाते हैं उसके सीमन में भी माइक्रो प्लास्टिक के कड़ जो है वो पाए गए हैं तो दोस्तों इस तरहें से माइक्रो प्लास्टिक हमारे लिए बहुत ही खतरनाक होती जा रही है और इस माइक्रो प्लास्टिक के दुस्परिडाम भी है उन पर भी हम चर्चा करेंगे लेकिन पहले ह रीजा प्लास्टिक हम्मारे पास कैसे आती है और किस तरीके की होती है तो हमारे पास नंबर एक में усupy प्लास्टिक माईक्रो प्लास्टिक प्राइमरी माइक्रो प्लास्टिक जो है वो पहली माइक्रो प्लास्टिक है जो के हमारे पास आती है और ये माइक्रो प्लास्टिक हमारे पास जो है वो जो हम बरतन इस्तेमाल करते हैं या जो भी हम बस्तुमी इस्तेमाल करते हैं उसके रगड से जो इनके कण बहुत ही बारिक कर तूट जाते हैं उन्हें जो है वो हम प्राथमिक माइक्रो प्लास्टिक के नाम से जानते हैं यानि कि इसे प्राइमरी माइक्रो माइक्रो प्लास्टिक के नाम से जानते हैं जैसे कि हम यदि प्लास्टिक के रवड के टायर जो है वो सड़क पर चलते हैं तो उसके चलने से रवड के महीन महीन कड जो है वो कट जाते हैं या कोई प्लास्टिक की मसीन है जो प्लास्टिक की गरारियां है वो घूमती है तो उससे बहुत ही महीन प्लास्टिक के कड जो है वो टूट टू कण कहते हैं और दूसरे जो हैं वो सेकेंडरी यानि के दुतियक इसे दुतियक माइक्रोप्लास्टिक के नाम से जाना जाता है माइक्रोप्लास्टिक तो यह दुतियक प्लास्टिक बैकन होते हैं जो ये प्राथमी कड़ जब है जब तूटकर और बारीक होके और हमारे सरीर में प्रिवेश कर जाते हैं तो इने दुतियक प्लास्टिक के कड़ कहा जाता है और प्लास्टिक के कड़ आज हमारे चारो और जो प्लास्टिक पाई जाती है उस प्ल माइक्रो प्लास्टिक के कारण यानि कि इसके क्या कारण है जो हमारे पास माइक्रो प्लास्टिक आ जाती है तो सबसे पहले तो हम माइक्रो प्लास्टिक जो है वो हम प्लास्टिक की बस्तूओं का योज करते हैं जैसे के हमारे पास बरतन होते हैं हम बरतनों का जो प्लास्टिक के बरतनों का योज करते हैं और उनमें खाना खाते हैं तो उससे हवारे नेन बहुत ही बारीक कड जो है वो खाने में मिलक मिलकर और हमारे सरीर के अंदर प्रवेस कर जाते हैं दूसरे जो है इसी में पानी की बोतल भी है अगर हम उससे पानी पीते हैं गलास है उस गलास से डाल कर अगर हम पानी पीते हैं तो उस गलास में बहुत ही बारीक जो नेनो और माइक्रो प्लास्टिक के कड हमारे सरीर में पानी के जरिये चले जाते हैं दूसरे जो है हमारे पास जो बोर वेल होते हैं वो भी प्लास्टिक के अब होने लगे हैं जो हमारे पास बोर वेल हैं बोर वेल वो भी प्लास्टिक के होते हैं और उन बोर वेल से जब हम पानी खिचते हैं तो उस से भी जो प्लास्टिक के कण हैं वो पानी में मिलकर आते है और वहीं हमारी टंकियां भी जो हैं वो प्लास्टिक की होती हैं उन टंकियों से और पाइपों से होकर जो पानी हमारे पास आता है उस पानी में वहीं प्लास्टिक के बहुत ही महीन कड़ जो है वो मिल जाते हैं वहीं इसके में हैं यूज एंड थ्रो जो हम के छोटे छोटे गिलास चम्मच और प्लेटें जो हम यूज और थ्रो कर देते हैं उन से भी प्लास्टिक का जो है वो हमारे सरीर में खाद्यान में मिलकर आ जाती है और हम प्लास्टिक में जो हमारे पास पैकिंग होती है पैकिंग हम प्लास्टिक में करते हैं तो उस पैकिं हैं तो उनसे भी हमारे पास जो है वो बहुत ही प्लास्टिक के कंड जो है वो आ जाते हैं और प्लास्टिक जो है वो हम फेक देते हैं तो वो प्लास्टिक सागर में चली जाती है और उस सागर में जो पानी जो है उसमें जाती है तो वो प्लास्टिक वहां सागर में भी पास आ जाते हैं जैसे हम जो है बहुत से तू तूथ तूथ पेष्ट और तूट ब्रस जो इस्तेमाल करते हैं उसमें भी प्लास्टिक होती है यानि प्लास्टिक के ब्रस से इसे इसते माल करते हैं जो पिलाष्ट में होता है और हम और बांवे प्लास्टिक यह भागते हैं। नमक के पैक पैकिंग यह ओती है वो िती है तो इससे भी हमारे सरीर में प्लास्टिक आ जाती है जब नमक और चीनी की पैकिंग में प्लास्टिक में तो उस प्लास्टिक की-ρωश सेसिंग में जौ है डियर यह नमक और चीनी डियर 2522 कमक데 DeACK में चली जाती है बहीं जब प्लास्टिक के बहुत से जो है वो सामान हम इस्तेमाल करते हैं जैसे के बाल्टी बगेरा जो प्लास्टिक होती हैं उनका जब इस्तेमाल करते हैं तब भी हमारे जो सरीर में है जो बूर प्लास्टिक प्रवेस कर जाती है तो इस तरीके से हम बाल्टी है टब है और टंकी है इस तरीके की बस्तु में इस्तेमाल करते हैं जिनमें हम खाद पदार्तों का सरवच्छन करते हैं तो डायरेक्ट जो है वो प्लास्टिक के टच में जब खाद पदार्त आता है तो उसके बहुत सी महीन यानि बारीख नैनो प्लास्टिक के कड़ जो है उसका दिपदार्थ में मिल जाते हैं जिने हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते लेकिन वो हमारे सरीर के अंदर जाकर और हमारे ब्लेड में जाकर वो निक्सान करते हैं तो इससे क्या लाब होते हैं या क्या हानिया हैं वो हम भी बता देते हैं यानि कि इससे हानिया हानिया ही होती हैं लाब तो कुछ होने का ही नहीं है इससे हान यह है कि यह जो है वो कैंसर की बीमारी का कारण बनते हैं और साथ ही साथ हमारे स्वास्ते को खराव करते हैं यानि कि भूख ना लगना इस तरीके की बीमारियां बन जाती हैं जब ये प्लास्टिक के कंड़ हमारी कोशिकाओं में जाते हैं तो उस कोशिका को जो है बहुत ही प्रवावित करते हैं जिसे कि कोशिका जो है बो जो है विविन प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर ही बना है यदि हमारे इस सरीर की कोशिकाओं जो है वो शेल जो है वो भी मरने लगेंगे तो हमारा सरीर के इस तरीके से बचेगा तो यह जो है वो असर करते हैं और हमारे जो है यह पेट में जो बहुत ही छोटे-छोटे चिद् से रस लेते हैं तो उसमें यदि ये प्लास्टिक के कड़ फस जाएं तो आदमी को भूख ना लगने की भी बीमारी हो जाती है वहीं ये जेनेटिक जेनेटिक बीमारियों का भी जो जेनेटिक बीमारी जो होती है उनका भी कारण बनता है यानि कि इसमें जीन्स जो होती है मनुस की उस जीन्स में ये बदलाव कर देते हैं प्लास्टिक तो इस तरीके से हमारे जो सरीर में बहुत ही बुरा प्लास्टिक का असर पड़ता है तो दोस्तों लेकिन हम करेंगे कि तो क्या करेंगे क्योंकि यह योग यो है वो प्लास्टिक का ही योग है और इस प्लास्टिक के इतने खत्रे हो गए हैं कि आने वाले समय में ये प्लास्टिक जो है मानोजाति के बिनास का कारण ना बन जाए इस से बचने के लिए जो है मनुस्य को आज से ही सचेत होना पड़ेगा और प्लास्टिक के प्रियोग को कम से कम करना पड़ेगा यानि कि इसकी कोई इलाज ही नहीं है इसका केवल यही है कि हम प्लास्टिक का जो है वो कम से कम प्रियोग करें और कम से कम यूज करें क्योंकि आज के सामान में हर चीज चो हमारे पास प्लास्टिक की है तो यह प्लास्टिक हमारे जीवन के लिए घातक है तो दोस्तों उम्मेंद करत कि आज आपको माइक्रो प्लास्टिक और नैनो प्लास्टिक के बारे में पता चल गया होगा मिलते हैं अगले वीडियो में इसी ग्रही तब तक के लिए जहें धन्यवाद